दोस्तो यूटूब पर जो पेमेंड मिलता है ना वो SBI एकाउंट पर जब क्रेडिट होता है उस ताइम हमें कितना चार्जेस पेय करना पड़ता है तो दोस्तो यह बेसेस तब होता है जैसे कि माल लो आप किसी भी बैंक पर ही हो जाए आपका एकाउंट तो वहाँ पर आप किसी दूसरे बैंक का हो सकता है 4% चार्जेस किसी एक बैंक का हो सकता है कि 1% चार्जेस ठीक है तो SBI बैंक का चार्जेस जो होता है दोस्तो वह होता है 3% ठीक है तो चार्जेस 3% तो वह कब कितना कटेगा अगर इंडिया रुपीस में कहा जाए दोस्तो तो वह आप नहीं US dollar का rate माल लो 100 रुपीज है और वहाँ पर SBI bank पर आपका पैसा exchange हुआ है US dollar का currency change होकर इंडिया का currency में आया है तो आपको तो पैसा देना होगा charges यह तो सही है और वहाँ पर माल लो 3% नहीं 1% charges है तो आपको per dollar में आपको कितना पैसा देना होगा per dollar में आपको 1 रुपीज करके देना होगा यानी 100 dollar को exchange करने के लिए आपको charges देना होगा 100 रुपीज दोस्तो ठीक है तो माल लो आज से कुछ दिन बाद US dollar का rate बार कर हो गया 200 रुपीज ठीक है तब किया होगा आपका जो पैसा है उसमें charges तो 1% ही लगेगा पर उस time आपका 200 रुपीज का 1% हो जाएगा दोस्तो 2 रुपीज ठीक है तो percent तो सही रहता है percent जहां पर है वहां पर ही है अगर in future bank वाले increase करे तो वो तो नहीं कहा जा सकता पर आपका जो charges होता है वो currency का rate के ऊपर basis करके होता है ठीक है तो आई हूप आपको समझ में आया होगा अगर dollar का rate जादा है तो आपको charges भी जादा देना पड़ेगा दोस्तों ठीक है तो मेरा YouTube पर जो payment आया था YouTube का payment SBI bank पर आया था वहां पर मुझे कुछ charges पे करना पड़ा था ठीक है तो मैं आपको अगर सिधा सिधा कहूं दोस्तों तो मान लो आपके पास जितना भी पैसा भी हो जाए दोस्तों तो आपको तो charges देना होगा यह तो ठीक है तो जब US से पैसा आता है उस ताइम आपको कुछ form भी फिलाफ करना पड़ता है SBI bank भी हो या किसी दूसरा bank हो दोस्तों ठीक है त और US से जब मेरा पैसा आया dollar share change होकर rupees में दोस्तों तब मुझे कुछ भी from भी फिलाफ नहीं करना पड़ा क्यूंकि हो सकता है bank बाले ने सोचा कि US से इतना पैसा ही आया है अगर मेरा पैसा दोस्तों regular आता रहे ठीक है regular आये दोस्तों तो मुझे charges भी देना होगा और मुझ मुझे from भी फिलाफ करना होगा ठीक है क्योंकि bank बाले मुझे पूचेंगे कि क्यों इतना पैसा आता है आपको आपका bank पर क्यों इतना पैसा आता है दोस्तों ठीक है तब मुझे बाताना होगा कि इस regions के बज़े से मुझे पैसा मिलता है bank पर तो उसके बाद मुझे requirement document दे देना होका उसका front piece का और उसके बाद आपका YouTube चैनल का एक screenshot लेकर आप उसको जरक्स करके या तो print out करके आप वहाँ पर submit कर सकते हो और वहाँ पर एक form दिया जाता है उसको फिलाफ करके आप दे सकते हो ठीक है तो इसमें कोई दिक्कत का बात नहीं है तो आप बात कर लेते हैं कि मुझे कितना charges देना पड़ा दोस्तों तो मुझे दोस्तों charges देना पड़ा पार डॉलार में मुझे टू रुपीज करके charges देना पड़ा दोस्तों यानि तू रूपीज नहीं है तू रूपीज 25 पेशा है दोस्तों ठीक है तो मुझे टू रूपीज 25 पेशा करके पार डॉलार को एक्टेंज करने में चार्जेस देना पड़ा तो वो मुझे समझ में आया कैसे तो मेरा जो यूटूब चैनल है उसमें तो शो करता है कि मुझे कितना पेशा मिला है इंडियान रूपीज में तो मैं वहाँ पर देखा और उसके बाद जब मेरा बेंग पर पेशा आया उसमें जो पेशा था तुरक कम था तो मैंने उस amount से मेरा जो पैसा मिला है वो minus कर दिया और उसके बाद मैंने मेरा जो जितना total dollar था उससे divide कर दिया था जिसके बज़े से मुझे पता चल गया कि par dollar को एक चीज करने में मुझे कितना charges pay करना पड़ा fast payment आने के time पर ठीक है तो in future अगर dollar का price और भी जाता increase हो तो मुझे charges जादा देना होगा अगर decrease हो तो charges कम देना पड़ेगा तो I hope आपको पता चेल गया कि US का dollar को exchange करने के लिए आपको SBI पर कितना charges देना पड़ता है दोस्तो ठीक है तो गफ्राने का कोई बात नहीं है अगर hundred dollar आपका हो जाए तो two rupees करके charges भी हो जाए दोस्तो पार dollar में तो आपका क्या चला जाएगा दोस्तो charges तो देना होगा तो I hope आपको पता चेल गया कि exchange करने में कितना पैसा लगता है तो आप बात करते मुझे कितना पैसा मिला है YouTube से तो अगर आपको जारना है कि YouTube का payment मुझे कितना मिला है YouTube से तो मेरा description box पर दूसरा एक वीडियो है उसको जाकर देख सकते हो उसमें मैंने बताया है कि मेरा कितना payment मिला है और मेरा दूस्तो मैंने अंदर सा नहीं दिया डाइरेक्ट मैंने कहा है मेरा मामी ने आपने खुद क मुझे कहा है कि कितना पेशा मुझे YouTube से मिला है दोस्तो ठीक है तो अभी जाओ जाकर तुरांत वो वीडियो देखो दोस्तों ठीक है और एक चीज मैंने फाइब यार यूट्यूपर मेनेद करके इतना ज़दा तो knowledge गेन कर लिया है कि किसी भी चैनल को अगर आज मैं new open मैं वो चैनल को monetize कर वा सकता हूँ ठीक है तो अगर मेरा वो knowledge जानना चाहते हो कि कैसे आप भी आपने चैनल को 5 मांत या तो 3 मांत के अंदर ही आप अपने चैनल को monetize कर सकते हो तो वो secret कैसे apply करना पड़ता है और वो secret कौन-कौन से है तो मेरा YouTube advance course को बाहर कर सकते हो ठीक है तो उसका link में description box पर दे दूँगा और उसका जो price है दोस्तो वो स्रेफ 99 रुपीज है कभी कबार 199 रुपीज हो जाता है तो आभी के time पर YouTube का fast payment मुझे मिला है जिसके बज़े से कह सकते हो कि offer है आपको की 50% discount है अभी जाओ जाकर आप उस course को buy कर सकते हो स्रेफ 100 रुपीज invest करके मेरा खुद का secret जान सकते हो दोस्तो ठीक है तो फिलाल आज के लिए इतना ही मिलते किसी next video पर तो आज के लिए इतना ही में को प्रेस हूँ good bye